बात सन 2013 की है एक पुलीस आफिसर अमारिका में इलिनॉइस के ग्रामीरे इलाके में एक मेडिकल बिल्डिंग में चोरी की जाच कर रहे थे जब वें MRI रूम में पहुँचे अनायास ही पहुँचे वो तभी आचानक उनका सर्विस रिवॉल्वर MRI मशीन ने खीच लिया काफी कोशिशों के बाद भी उस रिवॉल्वर को नहीं निकाला जा सका उसे तभी निकाला जा सका जब उस मशीन के निर्माता को संपर्क किया गया 2013 में हुई पुलिस अफसर के साथ ये घटना पहली नहीं थी 2009 में भी इसी तरह की घटना हुई थी एक अफसर अपनी मां से मिलने के लिए MRI रूम गय थी तभी उनकी रिवॉल्वर भी MRI मशीन दवारा खीच लिग थी इस घटना में उनका हाथ भी फस गया था लेकिन वो कि प्रेंस उनकी गन को मशीन ने अपनी तेज मेगनेटिक फील्ड से कीच लिया और इस घटना में गन से गोली भी चल गई जो दिवार पर जाकर लगी खुशकिसमती ये रही कि किसी की जान नहीं गई अमाराई का हाथसा नमबर तीन देन महुनी देन महुनी एक 89 साल के बुजर्ग थे जो न्यूयॉक मेटफोर्ड के रेडियोलॉजी सेंटर में बुरी तरह से घायल हो गए थी डेन महुनी की बेटे के अनुसार वहां के लोगों ने बताया था कि माराई रूम में मेटल के वस्तुएं ले जाना बहुत खतरनाक है लेकिन किसी ने भी डेन महुनी के मेटल वॉकर को वो वॉकर लेकर चलते थे उसे रूम के बहार रखने के लिए कहा ही नहीं सब ने डेन महुनी के उस वॉकर को नजर अंदास कर दिया भूल गए लापरवाही कर दे फिर क्या था जैसे ही महुनी मारा रूम में प्रवेश करते हैं उनका मेटल वॉकर सीधा चूट कर मिजाइल बन जाता है और मशीन में जाच चला जाता है और वो बुरी तरीके से गिर जाते हैं जिस कारण से उनके सिर पर बहुत गंभीर चोटाती है और ठीक दो महेने बाद उनकी मृत्य हो जाती है बाद में महोनी के परिवार को उस हॉस्पिटल द्वारा मुहाफ़ा दिया जाता है MRI का हाथसा नंबर 2 माइकल कॉलम्बिनी यह घटना 2001 में न्यू यॉक शहर के वेस्ट चेस्टर मेडिकल सेंटर में घटी माइकल कॉलम्बिनी 6 साल का बच्चा था जिसके ब्रेन में एक चूमर था और उसके हाल ही में सरजरी हुई थी और सरजरी की प्राग्रिस देखने के लिए जो हीलिंग हुई थी उसकी उसको चेक करने के लिए MRI कराने की नसीहत दी गई थी सरजरी होने के बाद उसे MRI रूम में ले जाया गया ताकि उसकी जाँच हो सके जैसे ही MRI मशीन को चालू किया गया तब ही वहाँ पर एक अक्सिजन सिलिंडर रखा हुआ था जिसे MRI मशीन ने 20 से 30 फीट प्रती सेकंड के हिसाब से 30 गती से खीचा तो सिलिंडर उस बच्चे के सिर पर जोर से जाखे लगा जिसकारण उसके सर पर काई फ्रेक्चर आये उसके मस्तिश को काफी चोटे पहुँची उस बच्चे ने दम दोर दिया MRI के हादसा नंबर एक मुंबई का हादसा ये घटना 2014 के एक मुंबई के हॉस्पिटल की है स्वामी रमाईया जो की एक तकनीकी सहायक थे वे MRI मशीन को स्कैन के लिए तयार कर रहे थे तभी उनने वाड़ बॉई सुनील जाधों को आक्सिजन मास्क लाने के लिए कहा सुनील वहाँ पर नया लगा था नया करमचारी था इसलिए उसे MRI रूम के बारे में ज्यादा और पता नहीं था उसे रूल्स रेगुलेशन नहीं पता थे लेकिन सुनील को सुनने में गलती हुई कि आक्सिजन मास्क लाना है या आक्सिजन टैंक वो भूल गया और उसने चार फुटका आक्सिजन टैंक MRI रूम में गुसा दिया जैसे ही सुनील मशीन के पास गया मशीन में पूरी ताकत के साथ उस सिलेंडर को अपनी ओल कीच लिया जिस कारण से सुनील और रमया MRI मशीन और सिलेंडर के बीज बुरी तरीके से फस करे ये दोनों उस मशीन में चार घंटे तक फसे रहे क्योंकि उस मशीन का इमर्जंसी स्टॉप बटन काम नहीं कर रहा था इस घटना में जाधाओ के कंधे फ्रैक्चर हुआया और रमाहिया की किडिनी डामेज हो कई और इंटर्नल ब्लीडिंग शुरु हो कई वहां के लोगों ने बताया कि उस सिलिंडर को निकालने के लिए रस्यों का सहारा भी लिया गया लेकिन जब तक उस मशीन के टेक्नीशन नहीं आएं तब तक उसे निकाला नहीं जा सका MRI सेफ माटीरियल से जो इंप्लांट होंगे वही सेफ रहेंगे अन्य था नहीं इस बात का खास ख्यार रखें जेतना हो सके इस वीडियो को शेयर करें फेस्बुक पर शेयर करें वाटसेप पर शेयर करें नजाने कब आपको MRI की ज़रत पढ़ जाए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बने रही हमारे इस दिल्चस्प पेच के साथ जिसमें आने वाले दिनों में कुछ बहुत ही रोचक वीडियोस दलने वाले हैं तो अभी फालो कीज़े इस पेच को धन्यवाद